अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज हम बनाएँगे ग्रीन चिली का स्टू। इसमें पड़ेंगे सारे खड़े मसाले, आप ये मसाले देख लें इसमें क्या क्या है, और हम ये सारे इंग्रेडिएंट के साथ बनाएँगे आज स्टू। पहले लेंगे कुकर, उसमें डालेंगे चार बेली तेल। चार बेली तेल, आपको मैं अपनी बेली का साइज़ दिखा देती हूँ, इतनी बड़ी बेली है जिसमें हम चार क्वांटिटी डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद तीन बड़ी आड़ी प्याज डालेंगे। उसके बाद उसे हल्का सौटे करेंगे, इसे ब्राउन नहीं करना है, हल्का वाइट ही रखना है। उसमें हम डालेंगे मटन। अब हम इसमें डालेंगे मटन। मटन को डालने के बाद हम थोड़ा सा इसे भूनेंगे क्योंकि इसमें से स्यान ताकि निकल जाए। और अब डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट और टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट, और डालेंगे ग्रीन चिली, क्योंकि इसमें ग्रीन चिली का ही काम है। जितना आप कड़वा टेस्ट लेना चाहते हैं आप उतना लेके इसे अच्छे से भूंज लें। अच्छे से भूंज लें क्योंकि इसकी सिसियान निकल जाए। अब जितना खड़ा मसाला था वो डाल देंगे। उसे डालने के बाद भी हम भूंज लेंगे। अब इसमें डालेंगे धनिया पाउडर। धनिया पाउडर डालने के बाद भी इस गोश्त को अच्छे से भूंजेंगे, जिससे कि इसमें गोश्त की बिल्कुल भी महक ना हो और मसाले अच्छे से भुन जाए। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा वाटर, जिससे मसाले जने नहीं, और थोड़ा डालेंगे और वाटर, क्योंकि इसमें हमें लेनी है सीटी, जिससे कि सालन जले नहीं। सीटी लेने के बाद हम देखेंगे गोश्त गला है या नहीं। गोश्त गलने के बाद इसमें हम लेंगे एक बॉयल। बॉयल लेने के बाद अब हमारा गोश्त तैयार हो चुका है। इसमें डालेंगे हरी धनिया, कटा हुआ अदरक, और अब लीजिए इसे सर्व कीजिए और किसी भी चपाती, नान, कुलचे के साथ इसे एंजॉय करिए। Thank you for watching my channel. Please like and subscribe.